अलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल नौट बुद्धा स्टडी सेंटर धाहा के यूटूब चैनल में दोस्तों आज मैं शुरंद कमार इस यूटूब चैनल के जरिए विद्या सागर अंगनी से सम्मधित टाइम एंडिस्टेंस का इंटोड़क्शन क् इसके अंतर गहते कुछ देखिए तक्त लेके आया है तो इसको समझेंगे सबसे पहले देखिए आप यह जानते हैं चाल बराबर दूरी बटा समय होता है और इसी में देखिए दोस्तों दूरी बराबर सुत्र बन जाता है तो चाल गुने समय अब देखिए इसके थोड़ बटा में 1 सभी डिजट के बटा में होता है जैसे माल यह 4 है, 5 है, 6 है, इतियादी लिखा हुआ है कि सभी के बटा में एक रहता है लेकिन 1 को लिखा नहीं जाता है इसी लिए दोस्तों एक चुपा हुआ है। तो देखिए इसको cross multiplication कीजिएगा तो देखिए एक को दूरी से गुना कीजिएगा तो एक गुने दूरी हो जाएगा और देखिए इसको इसे गुना कीजिएगा चाल गुने समय हो गया। तो यह घो गया दूर के बotुलेاس नुट की दूरे सोल हुआ etwas की दूरे बाग ब्राबर हो गज़्िए इस समय को रख लिए अब देखे समय को रख लिए अब देखे इसको एधर भीज़ लिए बराबर के इस साइड में कई इस दुणों के वीछ में घुनाक शेंर उधर ले जाएगे तो क्या हो जाएगा भाग में तो यह हो गया बट्टा मिंसाल हो गया अब देखिए इससे देखिए कुछ चर्चा कर लेते हैं यदि माली ये बराबर के इस साइड आपका कोई भी चीन क्या हो दोस्तों पलस में उधर जाएगा तो माइनस में इधर देखे माइनस म साइड ले जाएगा तो क्या हो जाया आपको गुना में हो जाया देखिए इस परकार से क्या होता है बदल जाता है चलिए अब चलिए नेश्ट क्योड चलते हैं देखिए अब इसमें देखिए आपका है सापेक्स चाल क्या होता है अब इसको समझे दिशा में चाल अब द दिशा में चल रही है छो देखिए इसका चाल मालेते हैं एकस और इसका चाल मालेते हैं यदि आपसे पुछ देगा सब एकस चाल होता है बरा में से छोटा को घटा दीजिए यानि एकस माइनस वाई यह होगे आपका सब एकस आप देखिए इसी में क्या होता है आप एक चीक चाल क्या होता है जब कोई भी दो गारी विपरी दिसा में चलती है यानि इधर से माली ये कोई गारी आती है तो दोनों का कोई चाल होगा दोस्तों इसका चाल मैं माल लिया एक्स और इसका चाल माल लिया वाय अब देखिए आपको विप्री विशा में कहेगा, तो चाल क्या होगा, आपेक्सिक चाल जुट जाएगा दोस्तों, यानि X पलस Y हो जाएगा, अब चलिए, यानि कहने कार्थ, सापेक्स चाल जो होता है, क्या होता है दोस्तों, चालो का अंतर होता है, और आपेक्सिक चाल होता है, आपका का चालू का योग होता है अब चलिए दोस्तों कभी-कभी आपको देखने को ऐसा कोश्चन भी मिलता होगा की किलो मीटर प्रप्रती सकेंड में वदल लिए तो देखे इसके लिए आपको याद रखना पड़ेगा क्या याद रखना पड़ेगा दोस्तों पांच बट्टा अठारों देखिए 12 से छोटा जो चीज में बदलेंगे वही चीज उपर रखेंगे यानि मान लिजे इधार मान लिजे 18 किलो मीटर परती घंटा है अब हमको बनाना है मान लिजे देखिए दोस्तों इसको याद रखना पड़ेगा पांच और 18 किलो मीटर परती घंटा अब इसको बनाना है हमको मीटर परती सकेंड में यदि कह देखिए इसको याद रखिएगा इधर किदर जा रहा है यानि 12 से छोटा की ओर तो क्या करेंग इसको लिखेंगे और जो चीज बदलना रहेगा उसको उपर लिखेंगे यानि छोटा बना रहे हैं इस दोनों में छोटा कुन है पांच और क्या लिखेंगे नीचे में बरा लिखेंगे इसको देखिए कातिएगा पांच ये क्या हो जाएगा मीटर परती सकेंड अब मान मीटर पर्ति घंटा में बदलना है मनलिजी और मनलिजी और यह 5 परigkeit the दिया गया है इसको बादलना हमको बरा बनना यानिंगी छोटा से बरा बनना खोडंगे और यहां देखिए छोटा बनाना था छोटा बट्टे बरा लिखे अब देखिए यहां क्या बनाना है बरा बनाना है बरा बनाना है तो बरा बनाना है तो बरा बट्टे क्या लिखेंगे छोटा देखिए यह हो गया 18 किलो मीटर परती घंटा अब चली एक और लेते हैं अब देखिए इसको लेत क्या चोंटा बट्टे बरा यानी चोवन गुए क्या लिखें चटा बनाना है छोटा वार देखे। क्या है अठार एके हो 50 मнаहीं सुर्थ यारण में इस परकार से चेंजु करें चलिए उसतों फिर नट करते हैं और फिर आते हैं चलिक दूस्तों जोसा की देख रहे है अब दूरी से समद्द मैंने इस नोट कर लिया इसको समझ ये इसको समझयना बेहद ही जरूरी है दोस्तों जा मान लेजिए दो गारी एक-दूसरे को पार करे तो क्या क्या होगा मालीजिये ऐसे गारी जा रही है और एक गारी मालीजिये इधर से आ रही है तो इस इस्थिति में दूरी क्या होगा तो इधर का जो गारी जा रही है उसकी दूरी और इधर से जो गारी आ रही है उसकी जो लंबाई होगी दोस्तों दोनों की जो लंबाई वही उस तो देखिए दूरी हो जाएगा आपको X पलस Y और देखिए यह आपको जब एक ही भी साम जाएगा तो भी यही होगा दूरी क्या होगा जूट जाएगा दूरी क्या होता है दोस्तों हमेशा जूट जाता है यानि इधर से माली एक गारी जा रही है एक रेल गारी फिर माली इधर से ही जा रहे है। इसी स्थरी में भी उसकी दूरी क्या होगा। जुट जाएगा। इसकी लंभाई the मंस् या सिंगनल को पार कर रहा है या पलेट फ़ॉर्म पे खरेंана बैकती क्षा रहा है या पेर को पार करा इतियादी को पार करेगा उस इस्तिती में क्या होता है दूरी को यानि इस इन सब का दूरी को क्या माना जाता है नगन माना जाता है उस इस्तिती में रेल गारी की जो लंबाई होगी आपका वही क्या हो जाएगा दूरी हो जाएगा यानि माल जाएक इस इस्ठिती में रेल गारी की लंभाई ही क्या हो जाएगा- इसमें देखिए आप कभी-कभी क्या होता है आप देखते होंगे कि रेल गारी मान लीजिए, कभी-कभी क्या होता है, पलेट फोन को पार करता है, या किसी पूल को पार करता है, उस इस्तिरिम दूरी क्या हो जाएगा, तो देखिए, उस इस्तिरिम क्या हो जाएगा, डारी की लंबाई, दोस्तों, उस इस्तिरिम आपका दूरी हो जाएगा, गारी की लंबाई और क्या हो जाएगा पलस पूल या पलेट फॉर्म की लंबाई हो जाएगे देखिए इसी स्कीम यह दूरी हो जाएगा चलिए दोस्तों फिर कुछ नॉट करके आते हैं आपके स्कीन पे मंें डॉट कर लिया अब सबहते हैं आप जानते होंगे खुल दूरी बटा क्या होता है कुल समय होता है और देखिए दोस्तों एक और फर्मूला होता है कि इस कंडिशन में क्या होता है आपको दो चाल दिया हुआ रहेगा तो एक मानलीजे एक चाल दिया हुआ रहेगा और एक y चाल दिया हुआ रहेगा इस इस्तिति में आप से पुछेगा औस चाल बरावर क्या लगाईएगा सुत्र दोस्तों तो देखे ये लगाईएगा 2x into y बट्टा x plus y अब देखे एक और होगा इसी में क्या होगा दोस्तों तो देखे दोस चाल दिया हो रहेगा एक ट्रेन देखिए इसमें ट्रेन का चाल दिया हो रहेगा इस इस कि में ऑसद चाल के इसी निकालेंगे तो देखिए 3 into xyz बत्टा कि या लगाएंगे बत्टा xy पलस yz पलस zx इस सुस्थर को लगाके हम क्या निकालेंगे और देखे दोस्तों आज की लितना ही और एकड़ी दोस्तों इतने भी दोस्त के लोग मेरे विडियो देख रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यबाद और इस वीडियो के आपको description में 34 example का जो आपका question है उसका PDF मिल जाएगा उसको बनाईएगा और बनाने के बाद आप देखेंगे उसमें बहुत सारे question सिखने को मिलेंगे तो इसी class से सम्मझने introduction class के अंतरकर एक class का update और में दूँगा उसके बाद मैं फिर आपको ले चलूंगा class की हो सारे question को solution करने का पूर्णत प्रियास करूंगा और मेरा प्रियास रहेगा सभी question आप समझे तो थैंकी दूस्तों आज लिए दना फिर मिलते हैं next वीडियो में